तो फ्रेंड आज मैं आप लोगों को हमारे लोकल मार्केट में जो है ahuja का एम्पलीफायर का प्राइस कितना है वो मैं आपको बताने वाला हूँ। तो फ्रेंड सबसे पहले हम यहाँ बात करते हैं ahuja के 250 वाट के तीनों मॉडल का जो एम्पलीफायर है उसके प्राइस के बारे में। तो फ्रेंड सबसे पहला मॉडल आप देख पा रहे हैं ahuja का ssa 250M, यानी कि फ्रेंड ये 250 वाट का एम्पलीफायर है और इस पर जो है कंपनी रिकमेंड करती है कि आप 300 वाट मैक्सिमम लोड इस पर चला सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ बोलूँगा कि आप इस पर कुछ और एक्स्ट्रा भी लोड चला सकते हैं और बहुत भाई लोग चलाते भी हैं फ्रेंड। तो फ्रेंड अब हम बात करते हैं इस वाले एम्पलीफायर के प्राइस के बारे में जो कि हमारे लोकल मार्केट के हिसाब से होगा। तो यहाँ आपको बता दें कि इसका जो प्राइस है अभी हमारे लोकल मार्केट में वो है 16,500, जो कि ahuja का 250 वाट का एम्पलीफायर मॉडल नंबर आप यहाँ देख पा रहे हैं ssa 250M। इसके बाद अगला जो एम्पलीफायर है फ्रेंड, यहाँ मॉडल नंबर आप देख पा रहे हैं ssa 250DP, वो एम था ये डी पी है। यानी कि फ्रेंड इसमें आपको डिजिटल प्ले का ऑप्शन भी मिल जाता है, जैसे यूएसबी, यानी कि डिजिटल प्ले का जितना भी ऑप्शन होता है सब कुछ इसमें मिल जाता है फ्रेंड। तो फ्रेंड बात करें इसमें भी आप ये 250 वाट का एम्पलीफायर है और 300 वाट का मैक्सिमम लोड कंपनी रिकमेंड करती है। और उसके बाद बात करें फ्रेंड इसके प्राइस के बारे में, तो इसका जो प्राइस है फ्रेंड अभी मार्केट में 17,500 है, जो कि हमारे मार्केट में है फ्रेंड। तो फ्रेंड चलिए अब हम जानते हैं एक और मॉडल कौन सा है। तो यहाँ आप मॉडल नंबर देख पा रहे हैं br 250M। Friend ये भी एम्पलीफायर 250 वाट का है और मैं यहाँ बोलूँगा कि फ्रेंड आप यहाँ देख पा रहे हैं ये प्लेन एम्पलीफायर है, यानी कि इसमें आप माइक जो है इनपुट नहीं कर सकते हैं। माइक यदि आपको इनपुट करना है तो आपको उसके लिए मिक्सर की ज़रूरत पड़ेगी फ्रेंड। फ्रेंड अब बात करते हैं इस वाले एम्पलीफायर के प्राइस की, तो इसका जो प्राइस है हमारे मार्केट में वो है 15,000। फ्रेंड मॉडल नंबर यहाँ आप देख पा रहे हैं 250M, यानी br 250M, 15,000 इसका प्राइस है फ्रेंड। तो फ्रेंड यहाँ आप देखिए मैं तीनों एम्पलीफायर को एक साथ कर दिया हूँ। पहला एम्पलीफायर आप देख पा रहे हैं ssa 250M, इसमें फ्रेंड आप बिना मिक्सर के ही माइक को इसी एम्पलीफायर में लगा सकते हैं, जिसका कि प्राइस आपको 16,500 लग रहा है। और दूसरा मॉडल ssa 250DP, इसमें क्या है कि इसमें भी आप माइक लगा सकते हैं और उसके साथ साथ आपको डिजिटल प्ले का ऑप्शन भी इसमें मिल जाता है, जैसे मेमोरी कार्ड वगैरह के द्वारा यदि आप बजाना चाहते हैं तो इसमें आप चला सकते हैं फ्रेंड। तो ये थोड़ा सा उससे बढ़ के है, तो इसका प्राइस 17,500 लग रहा है, यानी कि 1000 का अंतर है फ्रेंड। और तीसरा जो है फ्रेंड यहाँ देख पा रहे हैं आप br 250M, यानी कि फ्रेंड ये प्लेन एम्पलीफायर है, इसमें आप जो है माइक ना ही इनपुट कर सकते हैं और ना ही आपको इसमें डिजिटल प्ले का ऑप्शन मिलता है। तो फ्रेंड इसका जो प्राइस आप यहाँ स्क्रीन पे देख पा रहे हैं 15,000 रुपया। तो फ्रेंड ये तो था ahuja 250 watt amplifier के बारे में। अब हम लोग जानते हैं 500 watt amplifier के बारे में।
तो फ्रेंड 500 वाट में सबसे पहला मॉडल आप देख पा रहे हैं ssa पाँच हज़ार ई एम, जो कि एक 500 वाट का एम्पलीफायर है फ्रेंड। और कंपनी रिकमेंड करती है कि आप इसमें साढ़े सात सौ वाट तक मैक्सिमम चला सकते हैं फ्रेंड, लेकिन आप इससे कुछ और ज़्यादा लोड दे सकते हैं। ahuja का एम्पलीफायर है, कोई दिक्कत नहीं होता है फ्रेंड। तो फ्रेंड अब हम बात करते हैं इस एम्पलीफायर के प्राइस के बारे में। तो इस एम्पलीफायर का जो अभी हमारे लोकल मार्केट में प्राइस है फ्रेंड, वो है उनतीस हज़ार पाँच सौ रुपया। मॉडल नंबर आप यहाँ देख पा रहे हैं ssa पाँच हज़ार ई एम, प्राइस उनतीस हज़ार पाँच सौ। तो फ्रेंड चलिए अब हम जानते हैं अगले मॉडल के बारे में। तो अगला मॉडल जो है फ्रेंड यहाँ आप देख पा रहे हैं, मॉडल नंबर है ssa पाँच हज़ार डी पी। फ्रेंड ये भी पाँच सौ वाट का एम्पलीफायर है और इसमें भी कंपनी रिकमेंड करती है साढ़े सात सौ वाट मैक्सिमम। फ्रेंड बात करें एम्पलीफायर दोनों सेम ही है, बस इसमें जो है आपको डिजिटल प्ले का ऑप्शन मिल जाता है, यानी कि यूएसबी मेमोरी कार्ड जो भी आपको चलाना है इसमें आपको उस प्रकार का ऑप्शन मिल जाता है फ्रेंड। तो फ्रेंड बात करें इसके प्राइस के बारे में, तो इसका जो अभी हमारे लोकल मार्केट में प्राइस है वो आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं फ्रेंड, इकतीस हज़ार पाँच सौ। मॉडल नंबर ssa पाँच हज़ार डी पी, प्राइस इकतीस हज़ार पाँच सौ। फ्रेंड चलिए अब हम लोग बढ़ते हैं अगले मॉडल की ओर। तो अगला जो मॉडल है फ्रेंड वो है spa पाँच हज़ार ई एम, यानी कि फ्रेंड ये प्लेन वाला एम्पलीफायर है। फ्रेंड बात करें ये भी 500 वाट का एम्पलीफायर है और इसमें भी कंपनी रिकमेंड करती है कि आप साढ़े सात सौ वाट मैक्सिमम इसमें चला सकते हैं फ्रेंड। तो फ्रेंड बात करते हैं अब हम इस वाले एम्पलीफायर के प्राइस के बारे में। तो अभी का जो प्राइस है हमारे लोकल मार्केट के हिसाब से इस एम्पलीफायर का प्राइस है पूरा पूरी सत्ताईस हज़ार, जो कि आप यहाँ स्क्रीन पे देख पा रहे हैं फ्रेंड। फ्रेंड ये प्राइस जो है हमारे लोकल मार्केट के हिसाब से है, अब आपके मार्केट में भी बस इतना ही होगा, कुछ अंतर हो सकता है क्योंकि हर मार्केट के ऊपर डिपेंड करता है। तो फ्रेंड एक बार आप तीनों एम्पलीफायर को साथ में देख लीजिए। पहला amplifier spa पाँच हज़ार ई एम, जो कि प्लेन वाला एम्पलीफायर है, प्राइस यहाँ सत्ताईस हज़ार। दूसरा जो एम्पलीफायर है फ्रेंड ssa पाँच हज़ार ई एम, यानी कि फ्रेंड इसमें आप माइक भी इनपुट कर सकते हैं, माइक का भी ऑप्शन इस वाले एम्पलीफायर में आपको देखने को मिल जाएगा, जिसका कि प्राइस आपको उनतीस हज़ार पाँच सौ लगने वाला है। और उसके बाद बात करें फ्रेंड यहाँ ssa पाँच हज़ार डी पी, यानी कि फ्रेंड इसमें आप माइक भी लगा सकते हैं और डिजिटल प्ले का ऑप्शन भी आपको इस वाले एम्पलीफायर में देखने को मिल जाता है, जिसका कि प्राइस यहाँ आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं फ्रेंड इकतीस हज़ार पाँच सौ है। तो फ्रेंड ये तो था ahuja 500 वाट के तीनों मॉडल एम्पलीफायर के प्राइस। अब हम लोग जानते हैं ahuja के 1000 watt amplifier के प्राइस के बारे में। तो फ्रेंड 1000 वाट में सबसे पहला एम्पलीफायर आप देख पा रहे हैं, मॉडल नंबर spa दस हज़ार।
एक हज़ार वाट का एम्पलीफायर है फ्रेंड, लेकिन कंपनी रिकमेंड करती है साढ़े तेरह सौ वाट मैक्सिमम। लेकिन आपको बता दूं कि जितने भी भाई लोग के पास ये एम्पलीफायर है, कम से कम सोलह सौ से सत्रह सौ अठारह सौ वाट लोड इस पर चलाते हैं आराम से, और चलता भी है फ्रेंड, कोई दिक्कत एम्पलीफायर में नहीं होता है। तो फ्रेंड अब हम बात करते हैं इस वाले एम्पलीफायर के प्राइस के बारे में। तो इसका जो प्राइस अभी लगने वाला है हमारे लोकल मार्केट में आपको चालीस हज़ार इस वाले एम्पलीफायर का प्राइस। मॉडल नंबर आप यहाँ देख पा रहे हैं एस पी ए दस हज़ार। तो फ्रेंड चलिए अब हम लोग बढ़ते हैं अगले मॉडल की ओर। तो अगला मॉडल आप यहाँ देख पा रहे हैं एस एस ए दस हज़ार, यानी कि फ्रेंड ये भी एक हज़ार वाट का एम्पलीफायर है और इस पर भी आप साढ़े तेरह सौ वाट मैक्सिमम जो है कंपनी रिकमेंड करती है आपको, लेकिन आप इस पर जो है उस एम्पलीफायर के जैसा ही लोड इसमें भी डाल के चला सकते हैं। सोलह सत्रह अठारह सौ वाट जो भी आप डालना चाहें आराम से चलता है, कोई दिक्कत नहीं होता है फ्रेंड। फ्रेंड बात करें इस वाले एम्पलीफायर की प्राइस के बारे में, तो इसका जो प्राइस आपको अभी मार्केट में लगने वाला है वो आप यहाँ स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, जो कि है सैंतालीस हज़ार, यानी कि फ्रेंड काफ़ी ज़्यादा इस एम्पलीफायर का प्राइस है। अब हम बात करते हैं अगले मॉडल की ओर हज़ार वाट में। तो अगला जो मॉडल है फ्रेंड यहाँ आप देख पा रहे हैं बी टी जेड टेन थाउजेंड, यानी कि फ्रेंड ये भी एक हज़ार वाट का एम्पलीफायर है, लेकिन ये जो है डबल जोन का एम्पलीफायर है फ्रेंड। यानी कि फ्रेंड पाँच पाँच सौ वाट का दो चैनल यानी कि दो जोन इसमें आपको मिल जाता है। और जो पहले आपको मैंने एम्पलीफायर हज़ार वाट का बताया वो सिंगल जोन का था। तो फ्रेंड यहाँ इसमें आउटपुट आप देख पा रहे हैं, कंपनी रिकमेंड करती है पाँच पाँच सौ वाट, यानी कि मैक्सिमम आप साढ़े सात सौ वाट प्लस साढ़े सात सौ वाट दोनों चैनल पे अलग अलग चला सकते हैं। लेकिन यहाँ आप नौ सौ से हज़ार वाट तक लोड आप एक एक जोन पे दे सकते हैं। काफ़ी तगड़ा एम्पलीफायर है फ्रेंड, इस पर बहुत सारे भाई लोग बहुत ज़्यादा लोड दे देते हैं, जो कि मैंने आपको पहले भी एक वीडियो में बताया था कि मैंने कैसे इमरजेंसी में इस एम्पलीफायर पे दोनों चैनल पे 1800-1800 वाट का लोड दे दिया था फ्रेंड, और करीबन 12 से 13 घंटा चला था और ओवरलोड का प्रॉब्लम भी नहीं हुआ था। तो फ्रेंड अब हम बात करते हैं इस वाले एम्पलीफायर के प्राइस के बारे में। तो इसका जो प्राइस है हमारे लोकल मार्केट में वो आपको लगने वाला है तैंतालीस हज़ार यानी कि चालीस हज़ार प्लस तीन हज़ार फ्रेंड। तो एक बार आप तीनों एम्पलीफायर को एक साथ में फिर से देख लीजिए तो आपको पूरी तरह से समझ में आ जाएगा फ्रेंड। पहला एम्पलीफायर आप देख पा रहे हैं friend, model number S P A दस हज़ार, जो कि प्लेन वाला एम्पलीफायर है, यानी कि इसमें आप माइक इनपुट नहीं कर सकते हैं फ्रेंड। माइक इनपुट करने के लिए आपको मिक्सर की आवश्यकता पड़ेगी। तो फ्रेंड ये जो है इसका प्राइस आप यहाँ देख पा रहे हैं चालीस हज़ार रुपया। और दूसरा जो है फ्रेंड एस एस ए दस हज़ार, यानी कि फ्रेंड इसमें जो है आप माइक भी इनपुट कर सकते हैं, बिना मिक्सर का माइक इसमें आप लगा सकते हैं। माइक का भी ऑप्शन आपको इसमें मिल जाता है, जिसका कि प्राइस आपको थोड़ा सा ज़्यादा लगता है, यानी कि सैंतालीस हज़ार काफ़ी ज़्यादा प्राइस है फ्रेंड। और उसके बाद हम बात करें तीसरे नंबर पे, यहाँ आप देख पा रहे हैं।
Model number B T Z ten thousand, जो कि फ्रेंड डबल जोन का एम्पलीफायर है। जो आप ऊपर में यहाँ दोनों एम्पलीफायर देख रहे हैं, ये सिंगल जोन का एम्पलीफायर है। और ये जो नीचे में आप देख पा रहे हैं फ्रेंड, ये डबल जोन का यानी कि 500 प्लस 500 इस प्रकार से इसका जोन बटा हुआ है। और इसका प्राइस आप यहाँ देख पा रहे हैं तैंतालीस हज़ार। तो फ्रेंड आज के इस वीडियो में मैंने आपको 250 वाट का तीन एम्पलीफायर, 500 वाट का तीन एम्पलीफायर और 1000 वाट का तीन एम्पलीफायर के बारे में आपको प्राइस बताया, जो कि ahuja का पॉपुलर एम्पलीफायर है फ्रेंड। मार्केट में हर समय इन सभी एम्पलीफायर का डिमांड रहता है। तो फ्रेंड आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलेंगे फिर किसी अगले वीडियो में। वीडियो अच्छे लगे तो लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा।